बॉलिवर इंडस्ट्री में हर फिल्मी सितारे की लाइफ में कैसा दौर हमेशा आता है जब उनका फिल्मी करियर का ग्राफ तेजी से किरता है फुल मिलाकर एंडस्ट्री का फंडा साफ है अगर एक्टर की फिल्में बॉक्स आफिस पर चल रही है तो वो हिट है और अगर नहीं चल रही तो वो फ्लॉप इस लिस्ट में ऐसे कई बड़े सूपरस्टार्स है जो कुछले कई सालों से बड़े परदे पर पिट रहे थे लेकिन साल 2023 नों होने कमबैक कर हिंदी सिनवा के कई नए रिकॉर्ड बराए जिसमें सबसे बड़ा नाम शारू खान का है वैसे की 2024 भी कई पुराने सितारों क जाने दू या जाने ना और डेली बेली जैसी फिल्मों में अपनी आक्टिंग के लिए जाने जाने वाले आक्टर एक बार फिर दर्शकों का मनुरंजर करने के लिए तयार है जायद खान 2015 से फिल्म जगत से कायब आक्टर जायद खान भी इसी लिस्ट का हिस्सा है आठ सालों के बार अक्टर फिर से आक्टिंग की दुमिया में बाक्षी करने वाले हैं इसी साल मार्च में आक्टर ने इस्टेग्राम पर लिखा था हेलो दोस्तों आपके प्यार और सपोर्ट से मुझे इंडस्ट्री 20 साल पुए हो गए हैं एक बाफ फिर मैं आप लोगों को ये बताने के लिए एक्साइटिट हो की मेरी नई फिल्म आने वाली है साहिल खान स्टाइल और एक्स्क्यूज यू जैसी फिल्मों में फैंस का एंटर्टेइन्मेंट करने वाले साहिल खान 13 साल बार स्क्रीन पर वापसी करने के लिए तयार है उन्होंने इसका एलान सोशल मीडिया पर एक कोलाज के साथ शूर किया था जीनत अमान सत्तर के दर्शक की एक आइकन जीनत अमान भी दर्शकों को लुभाने के लिए तयार है इस साल वो भी बड़े परदे पर अपनी आक्टिंग फिर से दौरादी कोई नसर आने वाली है जीनत अमान ने हरे राम, हरे कृष्णा और डॉन जैसी प्लासिक कल्ट फिल्मों के साथ भारतिय सिनिमा पर एक अमिट छाप छोड़ चुकी है बॉलीवूद के लेटेस्ट न्यूस, गॉसिप, फिल्म रिव्यूस, सॉंग रिव्यूस के लिए, सब्स्क्राइब करें हमारे चानल क्रेजी फॉर बॉलीवूद को And yes, don't forget to press the bell icon, ताकि हमारे चानल पे आई कोई भी नई information, आप बिलकुल भी मिसना कर पाएं